हेलो गाइस, आप सभी का bala ki rasoi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की रेसिपी है गाजर मटर की सब्जी बनाना। तो आइए बिल्कुल सिंपल तरीके से हम गाजर मटर की सब्जी बनाते हैं। गाजर और मटर की सब्जी बनाने के लिए ये हमने पाँच सौ ग्राम गाजर ली हैं। इनको हमने अच्छे से छील लिया है और धो लिया है और बारीक कट कर लिया है। एक कटोरी हमने मटर लिए हैं। ये मैंने थोड़ी सी मेथी ली है, इसको मैंने बारीक कट कर लिया है। और ये थोड़ा सा जीरा, चौथाई चम्मच जीरा लिया है। नमक स्वाद अनुसार, धनिया पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्ची पाउडर आधा चम्मच और आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर ली है। तो आइए बनाते हैं गाजर और मटर की सब्जी। ये मैंने कढ़ाई को गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया है। अब मैं इसमें ऑयल डालूंगी। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें चौथाई चम्मच जीरा डाल दूंगी। जीरा हमारा चटक चुका है। अब मैं ये मसाले डाल दूंगी और साथ ही मैं इसमें ये मेथी डाल दूंगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूंगी। ये मसाला हमारा भुन चुका है। अब मैं इसमें ये गाजर डाल दूंगी, साथ ही मैं इसमें मटर डाल दूंगी और इसको अच्छे से मिक्स करूंगी। ये हमारे मसाले में अच्छे से गाजर मटर मिक्स हो चुके हैं। अब मैं इसे ढक के स्लो गैस पे पंद्रह से बीस मिनट तक पकने दूँ। तो आइए सब्जी चेक करते हैं हम। और ये हमारी सब्जी देखने में गल चुकी है। अब मैं इसमें थोड़े से मसाले और डालूंगी। मैं इसमें आधा चम्मच आमचूर पाउडर डाल रही हूँ और आधा ही चम्मच मैं इसमें गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ। और अब मैं इसे मिक्स कर लूंगी। गैस के फ्लेम को मैं तेज कर देती हूँ।
और इसे मैं एक मिनट के लिए फिर से ढक देती हूँ, जिससे कि हमारा आमचूर अच्छे से मिक्स हो जाएगा इसमें सब्जी के अंदर। तो आइए फिर से चेक करते हैं। ये हमारी सब्जी अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। गैस को मैं बंद कर दूंगी और एक बाउल के अंदर मैं ये सब्जी को सर्व करूंगी। और ये हमारी गाजर और मटर की सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।